Namaskar Dosto, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग जो है numerical करेंगे Thevenin theorem से संबंधित। तो देखिए, एक हमने डायग्राम ले लिया है और इसमें क्वेश्चन क्या दिया गया है, find current in 16 ohm resistance using Thevenin theorem, यानी कि 16 ओम की जो ये प्रतिरोध है इसमें धारा का मान आपको ज्ञात करना है किसकी मदद से, तो Thevenin theorem की मदद से। तो क्या करना होता है, पिछले वीडियो में हम लोगों ने Thevenin theorem ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में Link डाल दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो अभी देखिए, तो यहाँ पर क्या है, हमको करना है Thevenin theorem. तो Thevenin theorem में हमको मेनली जो है दो चीज़ें निकालनी होती हैं। एक होता है आपका आरटीएच यानी कि Thevenin रेजिस्टेंस, और दूसरा होता है वीटीएच जिसको बोलते हैं हम लोग Thevenin वोल्टेज। तो सबसे पहले जो है हम लोग आरटीएच यानी कि Thevenin रेजिस्टेंस की गणना करते हैं। तो लिख ले रहा हूँ मैं कैलकुलेशन फॉर आरटीएच। तो आरटीएच हमको मेनली निकालना है, तो कैलकुलेशन फॉर आरटीएच, और आरटीएच के लिए हमें क्या करना होता है, आरटीएच के लिए हमें सबसे पहले काम क्या होगा कि जो भी ये डायग्राम दिया हुआ है, जब भी आपको कोई क्वेश्चन देगा तो आप इसमें जहाँ पर भी करंट फाइंड करने के लिए कहेगा, जैसे कि करंट यहाँ 16 ओम में कहा गया है, तो आप उस वाले ब्रांच का नाम ज़रूर लिख दीजिएगा, क्योंकि वही ब्रांच हमारा क्या कहलाता है, लोड रेजिस्टेंस कहलाता है। तो अब हम आरटीएच के लिए डायग्राम बना रहे हैं। देखिए आपको क्या करना रहेगा, मैं यही पूरा डायग्राम यहाँ पे दोबारा बना ले रहा हूँ और उसके बाद मैं एक एक स्टेप बोलता जाऊँगा और वो काम मैं यहाँ पे करता जाऊँगा, तो आपको दिखेगा भी कि हमको क्या क्या करना होगा। तो देखिए मैंने वही ऊपर वाला ही डायग्राम ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहला काम होता है लोड रेजिस्टेंस को हटाना। तो लोड रेजिस्टेंस को मतलब जिसमें धारा का मान ज्ञात करने के लिए कहा गया उसको हटाना। हम देखिए मैं सबसे पहले उसको हटा दे रहे हैं, तो ये हमने यहाँ पे इनको हटा दिया। अब देखिए इसके बाद क्या आता है कि जितने भी आपके क्या हैं वोल्टेज सोर्स हैं या करंट सोर्स हैं, यानी कि वोल्टेज और करंट सोर्स लगे हुए हैं, उनको उनके आंतरिक प्रतिरोध से रिप्लेस करना है, हटा देना है, उनको आंतरिक प्रतिरोध से स्थापित प्रतिस्थापित करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, पहले इनको यहाँ से मिटा देंगे। लेकिन आपको जब ड्रॉ करना होगा तो आपको मिटा तो नहीं सकते हैं, तो आप इस तरीके से डायग्राम बना लेंगे। और एक बार डायग्राम बन जाएगा उसके बाद आप क्या करेंगे, इनको वोल्टेज सोर्स है तो उनको शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस किया जाता है। ये पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था।
ये शॉर्ट सर्किट से रिप्लेस करते हैं। तो शॉर्ट सर्किट हमने कर दिया और अब ये डायग्राम हमारा बन गया है। अब इस डायग्राम में जो भी ए और बी के बीच में तुल्य प्रतिरोध होगा उसी को हम क्या कहेंगे, आरटीएच कहेंगे। ठीक है, तो अब आप देखें तो छः और ये तीन, ये दोनों जो हैं आपस में किस तरीके से हैं, तो दोनों आपस में पैरेलल में है, यानी कि समांतर में है। तो हम क्या कह सकते हैं कि आरटीएच बराबर छः पैरेलल तीन, ये सिंबल है पैरेलल का, और फॉर्मूला क्या हो जाएगा, छः गुने तीन डिवाइडेड बाई छः प्लस तीन, तो ये आ जाएगा अट्ठारह बटा छः प्लस तीन है यहाँ पे, छः प्लस तीन, तो छः प्लस तीन हो गया नौ, यानी कि ये कितना हो गया दो ओम। तो यानी कि आरटीएच का जो मान आया है वो कितना आ गया, दो ओम हमें मिल गया। अब हमें ऐसे ही क्या करना पड़ेगा, वीटीएच की वैल्यू भी हमें कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो देखिए हमने यहाँ लिख लिया है कैलकुलेशन ऑफ वीटीएच, और अब हम फिर से वही ऊपर वाला जो क्वेश्चन में डायग्राम ये दिया गया था वही सेम डायग्राम डायग्राम जो है हम यहाँ पर नीचे भी फिर से ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद देखिए मैं आपको आगे के स्टेप्स बताता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे फिर से वही डायग्राम जो है कर लिया है, और इसमें भी पहला जो हमारा स्टेप होगा वो क्या करेंगे, ये जो लोड रेजिस्टेंस है उसको नेटवर्क से हटा दिया जाएगा। तो लोड रेजिस्टेंस को नेटवर्क से हटाने के बाद हमारा जो भी ए और बी टर्मिनल के बीच में वोल्टेज बनेगा वही वोल्टेज हमारा क्या कहलाएगा, वीटीएच कहलाएगा। ठीक है, तो अब हम यहाँ पर वोल्टेज कैलकुलेट करेंगे। तो उसके लिए आप देखें तो यहाँ पर एक ही बंद पाथ है। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, किरचॉफ वोल्टेज लॉ का अप्लाई करके और धारा का मान ज्ञात करेंगे। तो हम यहाँ पे मान ले रहे हैं कि यहाँ पर जो धारा का मान है वो कितना है, आई है। तो इधर से फ्लो कर रहा होगा तो ये प्लस माइनस, यहाँ पर भी ये प्लस और माइनस, ये प्लस माइनस कैसे लिख रहे हैं हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ पिछले वीडियो में कि कोई भी रेजिस्टेंस आ रहा है और उसमें अगर धारा अंदर जा रही है तो जहाँ पे जाएगी वो प्लस, जहाँ बाहर निकलेगी वो क्या होगा आपका माइनस होगा रेजिस्टेंस के केस में। तो उसके अकॉर्डिंग लिख लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें केवीएल अप्लाई कर देंगे। तो आप लिख लेंगे ज़रूर कॉपी में कि बंद पाथ में केवीएल अप्लाई करने पर, केवीएल लगाने पर मैं यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। तो देखिए प्लस से कहाँ जा रहे हैं, माइनस, तो लिखेंगे हम माइनस सिक्स आई वन नहीं है, आई है सिर्फ। अगर I one होता तो हम I one लिखते, माइनस सिक्स, फिर प्लस से माइनस तो क्या लिखेंगे माइनस सिक्स, क्योंकि यहाँ वोल्टेज कितना है छः दिया हुआ है, और हमको यहाँ पे सिक्स इंटू आई इसलिए किया था क्योंकि हमको यहाँ पे वोल्टेज चाहिए होता है। तो रेजिस्टेंस और धारा का जब मल्टीप्लिकेशन होता है तो वही हमारा वोल्टेज हो जाता है। फिर उसको बाद प्लस से माइनस, तो माइनस थ्री इंटू करंट कितनी है, आई ही है, यही करंट ही आगे जा रही है, यहाँ पर भी धारा का मान कितना होगा, आई ही रहेगा। तो यहाँ पे क्या कहेंगे हम, माइनस थ्री इंटू आई, फिर और आगे आए तो माइनस से प्लस, तो क्या लिखेंगे हम, प्लस फिफ्टीन is equal to zero. हम जहाँ चले थे वहीं पहुँच गए, ये आ गया जीरो। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, minus nine is equal to minus nine. ये यहाँ पे आई भी होगा छः और ये तीन तो माइनस नौ हो गया, और यह पंद्रह और ये छः तो यहाँ पे प्लस नौ होगा, इधर जाएगा तो माइनस नौ, तो माइनस से माइनस क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और आई का मान जो है वो कितना आ जाएगा, एक एम्पियर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपने जो है धारा का मान तो ज्ञात कर लिया। अब हमें बी से ए के बीच का वोल्टेज निकालना है, तो बी से ए के बीच जाने के लिए दो रास्ते हैं। देखिए बी से हम इस रास्ते से भी जा सकते हैं ए तक, या ये पंद्रह वोल्ट छः ओम से होते हुए भी यहाँ जा सकते हैं। तो दोनों से आंसर जो है सेम आएगा, किसी एक को आपको चूज़ करना है। तो सपोज करिए हम बी से ये वाला रास्ता चूज़ कर रहे हैं, तो क्या होगा, आप देखिए तो वी टी एच बराबर, देखिए यहाँ आ रहे हैं तो माइनस से कहाँ जा रहे हैं, प्लस की तरफ, तो प्लस थ्री और धारा का मान कितना है, आई है, तो थ्री आई, फिर माइनस से प्लस जा रहे हैं तो क्या लिखेंगे, प्लस सिक्स। पहुँच गए हम वहीं पे ए पर, यही ये बिंदु है। अब यहाँ पे आई का मान रख देंगे तो थ्री इंटू वन, आई का मान कितना है, वन है, प्लस छः, तो ये कितना हो जाएगा, नौ वोल्ट। तो इस तरीके से नाइन वोल्ट हमें मिल गया है। अब कोई कहता है कि सर हम इसको ना फॉलो करके हम ये वाले को कर लें तब क्या होगा, तो आप उसको भी करके देख लीजिए, उसमें कोई भी आंसर जो है वो अलग आने वाला नहीं है। तो मैं यहाँ पे जो है वो और लिख के ना, और लिख के आपको करके दिखा देता हूँ। वी टी एच बराबर इधर से जाइए तो माइनस से प्लस जा रहे हैं तो प्लस पंद्रह, फिर प्लस से माइनस जा रहे हैं तो माइनस छः, और धारा का मान कितना है, आई है, तो पंद्रह माइनस छः और आई की वैल्यू एक है तो एक, तो ये भी कितना आ जाएगा, नौ वोल्ट ही आ जाएगा। तो इस तरीके से आप देख रहे हो कि उसमें कोई भी फ़र्क जो है वो नहीं पड़ रहा है, ठीक है। तो अब हम वी टी एच भी निकाल चुके हैं, अब हम जो है इक्विवेलेंट डायग्राम बनाएंगे। तो equivalent diagram, Thevenin equivalent diagram, तो Thevenin इक्विवेलेंट डायग्राम में क्या है, आपने ऑलरेडी पिछले वीडियो में भी हम लोग जब Thevenin theorem डिस्कस कर रहे थे तो उस समय भी हम लोगों ने ये बनाया था, और वही डायग्राम बनेगा। ये हो गया हमारा वी टी एच, ये हो गया हमारा आर टी एच और ये हो गया लोड रेजिस्टेंस आर एल। सबका मान यहाँ पे रख दीजिए। वी टी एच का मान आपने निकाला है वो कितना है, नौ वोल्ट। आर टी एच आपने अभी कैलकुलेट किया था वो कितना था, आर टी एच का मान देखिए तो दो ओम, ठीक है, तो दो ओम हम यहाँ पे लिख लेंगे। और लोड रेजिस्टेंस का जो मान है आप देखें क्वेश्चन में दिया गया था कितना था, सोलह ओम, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे सोलह ओम। और अब हम यहाँ पर जो धारा बह रही है वही हमें निकालना है। तो फॉर्मूला होता है I L is equal to V T H upon R T H plus R L. तो वी टी एच कितना है नौ divided by R T H कितना है दो प्लस आर एल कितना है सोलह, तो ये कितना हो जाएगा नौ बटा अट्ठारह एम्पियर, यानी कि एक बटा दो आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको धारा का मान जो है सोलह ओम में निकल आता है। तो ये बड़ा आसान सा है, आपको दो चीज़ें कैलकुलेट करनी रहती हैं, आर टी एच और वी टी एच, दोनों निकाल लीजिए और ये वाला डायग्राम बना के और ये फॉर्मूला लगा दीजिए, आपको धारा का मान जो है वो निकल आएगा। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्त के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।